हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल commerce guruji पर। और जो हमारा Dk Goel का accounting ratio का सॉल्यूशन चल रहा था उसमें मैंने आपको क्वेश्चन नंबर 41 तक करा दिया था। अगर आप न्यू बुक को फॉलो कर रहे हैं तो शायद 42 या 43 होगा। तो आज की वीडियो हम करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर 42 से, जो कि हो सकता है आपकी बुक में 43 हो, तो मैं इसे 43 के तरह ट्रीट करूंगा। इस क्वेश्चन को देखिए, इस क्वेश्चन में आपको क्या-क्या फाइंड आउट करना है सर। सबसे पहले आपको निकालना है डेप्ट इक्विटी रेशियो। डेप्ट इक्विटी रेशियो का फॉर्मूला क्या होता है? Long term debts upon share holder funds. इस सब में हमारे पास लॉन्ग टर्म डेप्ट्स क्या है? लॉन्ग टर्म डेप्ट्स आपको लोन दे रखा है और डिबेंचर्स दे रखे हैं, ये दोनों हमारे क्या है? लॉन्ग टर्म डेप्ट्स हैं। बात करिए शेयर होल्डर फंड्स की, तो शेयर कैपिटल दे रखा है, रिजर्व एंड सरप्लस दे रखा है, ये दोनों हमारा क्या है? शेयर होल्डर्स फंड। तो आप क्या करेंगे, इन दोनों को जोड़कर इससे डिवाइड कर देंगे तो हमारा डेप्ट इक्विटी रेशियो आ जाएगा। तो चलिए इसको करते हैं मेरे साथ, देखेंगे। देखिए क्वेश्चन नंबर 42, इसको 43 भी कर सकते हैं क्योंकि अगर आप न्यू बुक को फॉलो कर रहे हैं तो मैं यहाँ 43 लिख देता हूँ। सबसे पहले मुझे निकालना है सर डेप्ट इक्विटी रेशियो। डेप्ट इक्विटी रेशियो। अब डेप्ट इक्विटी रेशियो का फॉर्मूला मैंने आपको बताया ही है जी सर, बताया है आपने। अब हमें क्या करना है, लॉन्ग टर्म डेप्ट इसमें क्या क्या है सर? लॉन्ग टर्म डेप्ट इसमें हमें लोन दे रखा है 4 लाख का, लोन प्लस डिबेंचर्स, और शेयर होल्डर फंड्स में हमें शेयर कैपिटल दे रखा है और रिजर्व एंड सरप्लस दे रखा है। तो लोन था सर 4 लाख का, डिबेंचर्स थे हमारे 2 लाख के, अपॉन शेयर होल्डर फंड में शेयर कैपिटल है हमारे पास 1 लाख का और रिजर्व एंड सरप्लस है 1.5 लाख के। सबको जोड़ोगे तो 4 और 2 6 लाख और 1 और 1.5 2.5 लाख। इसको आप सॉल्व करेंगे तो इस आपका आंसर आएगा 2.4 रेशियो 1। आंसर आप चाहें तो देख भी सकते हैं, 2.4 रेशियो 1। सेकंड आपको निकालना है प्रोप्राइटरी रेशियो। प्रोप्राइटरी रेशियो का फॉर्मूला होता है share holders funds upon total assets. तो शेयर होल्डर फंड तो हमने निकाल लिया 2.5 लाख, टोटल एसेट्स कैसे करेंगे, दे रखा है आपको फिक्स एसेट्स और करंट एसेट दोनों को जोड़ देंगे, टोटल एसेट्स आ गया इंटू 100। तो चलिए इसको भी सॉल्व करते हैं हम, देखेंगे।
Second part, proprietary ratio is equal to, formula क्या होता है हमारे पास sir, share holders fund upon total assets into hundred. Share holders fund कितना था, हमने यहाँ निकाला था ढाई लाख रुपए, और टोटल एसेट्स कितनी हो जाएगी, करंट एसेट्स है हमारे पास पाँच लाख पचास हज़ार की और फिक्स एसेट्स है सात लाख की, तो बारह लाख पचास हज़ार की हो जाएगी टोटल एसेट्स इंटू हंड्रेड। ज़ीरो से ज़ीरो, ज़ीरो से ज़ीरो, इसको आप सॉल्व करोगे तो आपका आंसर आएगा बीस परसेंट। तो अगर आप अपने आंसर को चेक भी करना चाहें प्रोप्राइटरी रेशियो, तो मैं आपको चेक करा देता हूँ। यहाँ देखिए आपका प्रोप्राइटरी रेशियो बीस परसेंट आ रहा है। थर्ड आपको निकालना है interest coverage ratio. Interest coverage ratio की मैं बात करूं तो क्वेश्चन में आपको नेट प्रॉफिट दे रखा है आफ्टर इंटरेस्ट एंड टैक्स 96,000। तो जैसा कि आपको मालूम है कि इसका फॉर्मूला क्या होता है, net profit before interest and tax upon fix charges. तो हम क्या करेंगे, क्वेश्चन को ध्यान से समझिएगा। यहाँ आपको सबसे पहले third point net profit after interest and tax दे रखा है 96,000, यानी कि 50% क्या लगा है, टैक्स लगा है। किसी चीज़ का 50% काटने के बाद कितना बचा, 96,000। तो वापस से अगर मुझे उतना ही चाहिए तो मैं क्या करूँगा, 96,000 इसका 100% चाहिए और कितना काटा था 50, तो इसको आप सॉल्व करोगे तो ये आएगा आपका one lakh ninety two thousand. ये आ गया नेट प्रॉफिट बिफोर टैक्स। और इंटरेस्ट कितना है, इंटरेस्ट सर आपको 10% लोन दे रखा है, यानी कि चालीस हज़ार, चार लाख का, और 12% डिबेंचर, दो लाख का 12% चौबीस हज़ार। तो दोनों को जोड़ोगे तो आएगा आपका 64,000। तो इन दोनों को जोड़ दो तो ये आएगा आपका दो लाख छप्पन हज़ार, two lakh fifty six thousand. और फिक्स चार्जेस क्या आते हैं, चालीस हज़ार और चौबीस हज़ार, तो ये होगा 64,000। अब आप इसको डिवाइड कर दोगे तो आपका इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो आएगा आपका 4 टाइम्स, सॉरी इन्वेंट्री टर्नओवर कह रहा हूँ, इंटरेस्ट कवरेज रेशियो, है ना। अब जो अगला टॉपिक है आपका वो है एक्टिविटी रेशियो और टर्नओवर रेशियो। एक्टिविटी रेशियो और टर्नओवर रेशियो का मतलब क्या है कि जब हम गुड्स को बेच रहे हैं, खरीद रहे हैं, उससे पैसा आ रहा है, वो करने से हमारा जो टर्नओवर बच रहा है, टर्नओवर हो रहा है, वो कितना है। इस क्वेश्चन में आपको निकालना है इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो, क्वेश्चन नंबर 43 है, हो सकता है आपकी बुक में क्वेश्चन नंबर 44 हो। तो इस क्वेश्चन को देखेंगे जरा अच्छे से। सबसे पहले इस क्वेश्चन को करने के लिए मैं आपको बता दूं कि आपके इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो का फॉर्मूला होता क्या है।
देखिए बेटा, सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ क्वेश्चन नंबर 44 कि सर इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो का फॉर्मूला क्या होता है। इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो का फॉर्मूला होता है cost of revenue from operation, जो आपको रेवेन्यू हुआ है उसकी कॉस्ट क्या थी। याद करो अगर क्लास इलेवेंथ की बात, तो वहाँ पर आप जब फाइनेंशियल स्टेटमेंट कर रहे थे वहाँ पर आप कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड निकाल रहे थे, opening stock plus purchase minus closing stock, same उसी तरीके से चलेगा। और इसको डिवाइड करते हैं हम एवरेज इन्वेंट्री से। तो अगर मैं फॉर्मूला खोलूं तो एवरेज इन्वेंट्री का फॉर्मूला होता है opening inventory plus closing inventory upon two. और cost of revenue from operation देखो आपको क्वेश्चन में आपको ओपनिंग इन्वेंट्री दे रखा है 92,400 प्लस परचेज दे रखा है आपको two lakh seventy five thousand two hundred minus closing inventory sixty seven six hundred. इस सबको सॉल्व करोगे तो आया आएगा आपका 3 लाख। अब एवरेज इन्वेंट्री कितना, ओपनिंग इन्वेंट्री था सर मेरा 92,400, क्लोजिंग था 67,600 अपॉन 2, तो ये आपका सॉल्व करके आएगा 80,000। तो अगर आप फॉर्मूला लगाओगे इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो का, cost of revenue from operation आई आपकी 3 लाख और एवरेज इन्वेंट्री थी आपकी 80,000, तो ये सॉल्व करके आएगा आपका 3.75 टाइम्स। आंसर आप चेक कर सकते हैं, 3.75 टाइम्स। क्वेश्चन नंबर 44 में आपको ऐसे ही बता सकता हूँ। देखिए क्वेश्चन नंबर 44 में भी आपको इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो निकालना है, यानी कि cost of revenue from operation divided by average inventory. यहाँ आपको देखो ओपनिंग इन्वेंट्री क्लोजिंग इन्वेंट्री दे रखा है जी सर। तो अगर आप cost of revenue from operation निकालेंगे तो क्या करेंगे, ओपनिंग इन्वेंट्री 95,000 प्लस परचेज आपको दे रखा है 5,36,000 माइनस क्लोजिंग इन्वेंट्री 70,000। इतना करने के बाद जो आपका cost of revenue from operation आएगा वो आएगा 5,61,000। अब आपको निकालना है average inventory opening plus closing upon 2, तो ये आपका आ जाएगा, ठीक है ना। अब उसको जब आप सॉल्व करोगे तो आपका जो आंसर आएगा वो आएगा 6.8 टाइम्स। क्लियर है? क्लियर है बेटा ये बात? जी सर। तो आज की वीडियो में इतना ही। आज की वीडियो में न्यू बुक के हिसाब से हमने 45 तक और पुरानी बुक के हिसाब से क्वेश्चन 44 तक कर लिए हैं।